नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको सबसे शक्तिशाली ऐसी तीन चीज़ों के सेवन की विधि के बारे में बताऊंगा। यदि आप इनका सेवन कर लेते हैं ना, तो चाहे आपकी उम्र कोई भी हो, आप कितनी भी उम्र के हो, 20 साल, 30 साल, 50 साल, 70 साल, 80 साल, 90 साल, दोस्तों आप किसी भी उम्र के व्यक्ति हों, ये चीज़, ये तीनों चीज़ें आपकी कमजोरी को बिल्कुल जड़ से मिटा देंगी, आपको मर्द बना देंगी, आपके शरीर के दर्द को चाट जाएंगी, चाहे खून की कमी हो या आंखों की रोशनी को बढ़ाना हो। दोस्तों इन सब में ये कारगर तरीके से काम करेंगी और आपके शरीर को भी निरोगी बना देंगी। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं जिन तीन चीज़ों की बात कर रहा हूं वो आपको अपने घर पर ही मिल जाएंगे। बस आपने क्या करना है, इन तीनों चीज़ों का प्रयोग हमारे द्वारा बताई गई विधि से करना है। इन तीनों चीज़ों में जो सबसे पहली चीज़ है वह है दोस्तों अंजीर। दोस्तों अंजीर एक ऐसा फल है जिसके पास आपके शरीर को ताकत देने की पूरी शक्ति है। यदि आप अंजीर का सेवन सही तरीके से कर लेते हैं तो आप अपने शरीर की बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं, क्योंकि अंजीर में protein, zinc, calcium, magnesium, iron, antioxidant और फाइबर भरपूर मात्रा में है। दोस्तों यही वजह है कि अंजीर आपके पूरे शरीर को निरोगी बना सकता है। यदि आप खाली पेट अंजीर का सेवन करते हैं तो इससे आपकी हड्डियां मजबूत बनती हैं, क्योंकि अंजीर में कैल्शियम और मैग्नीशियम होता है जो आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है, जिसकी वजह से आपको जोड़ों, घुटनों, कंधे, कमर, कलाई का दर्द नहीं होता। दोस्तों यदि आपका पाचन खराब रहता है तब भी आपको अंजीर का सेवन करना चाहिए, क्योंकि अंजीर में फाइबर पाया जाता है जो आपके पाचन को मजबूत करता है। यदि आप अपने वजन को घटाना चाहते हैं तब भी अंजीर आपके लिए कारगर दवा है, क्योंकि यदि आप सुबह खाली पेट अंजीर का सेवन करेंगे तो इससे आपका पेट देर तक भरा रहेगा और आपको भूख नहीं लगेगी, जिससे आपका वजन तेजी से कम होगा। यदि आपको भी बार-बार कब्ज रहती है, आपका शौच प्रॉपर नहीं आता, तब आपको अंजीर का सेवन करना चाहिए, वो भी खाली पेट, क्योंकि अंजीर में फाइबर होता है जो आपके शरीर के अंदर जाकर आपके मल को मुलायम बनाता है और आपको कब्ज की समस्या नहीं होती। दोस्तों यदि आपको ब्लड प्रेशर की समस्या है या आपको कोलेस्ट्रॉल की समस्या है, तब इन दोनों में ही आपको अंजीर का सेवन करना चाहिए, क्योंकि अंजीर में पोटासियम भरपूर मात्रा में होता है जो आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का काम करता है। इसके साथ ही अंजीर में ऐसे गुण होते हैं जो आपके शरीर से बैड कोलेस्ट्रॉल को दूर करते हैं और अच्छे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ाते हैं। और इस अंजीर के सेवन से आपको ब्लड सर्कुलेशन भी प्रॉपर बना रहता है। आपके शरीर में खून की कमी का भी ये इलाज करता है, क्योंकि इसमें आयरन भरपूर मात्रा में होता है, जिससे आपके शरीर में ब्लड का फ्लो प्रॉपर बना रहता है, आपको कोई ब्लॉकेज नहीं होती। और जब आपका कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर दोनों सही रहेंगे तब आपको हार्ट अटैक और हार्ट ब्लॉकेज नहीं होगा, आपको दिल की बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आपके शरीर में पूरा दिन एनर्जी भरी रहे तब आपको अंजीर का सेवन करना चाहिए, क्योंकि अंजीर में कार्बोहाइड्रेट होता है। यदि आप खाली पेट अंजीर का सेवन करेंगे तो इससे आपको पूरा दिन एनर्जी मिलती रहेगी। यदि आपको डायबिटीज़ की बीमारी है तब भी अंजीर आपके लिए कारगर है। कुछ लोग सोचते हैं कि हमें डायबिटीज़ की बीमारी में अंजीर का सेवन नहीं करना चाहिए, पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अंजीर में फैटी एसिड और विटामिन पाए जाते हैं जो डायबिटीज़ में बहुत अधिक फायदेमंद है। इतना ही नहीं, अंजीर का सेवन करके आप अपने इंसुलिन लेवल को कंट्रोल में रख सकते हैं। ये तो हो गए anjeer ke fayde. अब जानते हैं इसमें दूसरी चीज। दोस्तों इसमें दूसरी चीज है kishmish. दोस्तों kishmish भी हमारे लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। इस वीडियो के आखिर में हम बताएंगे कि आपने इनका प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों यदि आप सुबह खाली पेट kishmish और kishmish का पानी पीते हैं तो इससे आपके शरीर की कमजोरी दूर होती है। kishmish आपके खून की कमी को दूर करती है। इसमें विटामिन बी होता है जो आपके चेहरों पर झुर्रियां नहीं आने देता, आपके चेहरे पर हमेशा ग्लो बनाकर रखता है। दोस्तों ये kishmish आपके शरीर की पोषक तत्वों की कमी को दूर करती है, जिससे आप हमेशा एनर्जीवान बने रहते हैं। ये हो गई दूसरी चीज। और यदि मैं दोस्तों बात करूं अगली चीज की तो वह है चने। दोस्तों आपको चनों को भिगोकर खाना चाहिए। यदि आप इस तरह से इसका सेवन करते हैं तो ये आपके पाचन को दुरुस्त बनाकर रखते हैं, आपके हार्ट को हेल्दी बनाकर रखते हैं, आपके वजन को तेजी से घटाने में आपकी मदद करते हैं, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल रखते हैं, खून की कमी को दूर रखते हैं और आपके मोटापे से भी आपको बचा कर रखते हैं, आपके शरीर की कमजोरी को दूर रखते हैं, आपके बालों के झड़ने की गति को भी कम करते हैं। तो देखा दोस्तों, ये तीनों चीजें कितनी चमत्कारी हैं आपके शरीर के लिए। और यदि आपके शुक्राणुओं में समस्या है तब भी आपको इन तीनों चीज़ों का सेवन करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी जो शुक्राणु होते हैं उनकी क्वालिटी को बेहतर बनाते हैं ये तीनों ही चीज़ें। अब बात आती है कि आपको ये तो पता लग गया कि आपने ये तीन चीज़ें खानी हैं, आप इनको ले भी आए कि इनका सेवन कैसे करना है। तो दोस्तों आपने क्या करना है, यदि आप सर्दियों में सेवन करें तब आप अंजीर और kishmish को ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन यदि गर्मियों में आप इसका सेवन करें तब आपने इनको एक गिलास में भिगो कर रखा रहने देना है और सुबह खाली पेट आपने उस पानी को भी पीना है और इन अंजीर और kishmish को भी चबा चबा कर खाना है। यदि मैं मात्रा की बात करूं कि आपने इनकी कितनी मात्रा का सेवन करना है, तो आप अंजीर एक से दो ले सकते हैं और kishmish आप ले सकते हैं चार से पाँच। आपने इनको रात भर के लिए पानी में भिगो कर रखा रहने देना है और सुबह खाली पेट आपने उस पानी को भी पीना है और अंजीर और kishmish को भी चबा चबा कर खा लेना है। उसके आधे घंटे के बाद आपने चने को भी रात भर के लिए पानी में भिगोकर रखा रहने देना है और सुबह नाश्ते के समय आपने इन चनों का सेवन करना है। आप चनों का सेवन गुड़ के साथ कीजिए तो आपको अधिक फायदा मिलेगा। उसके ऊपर से आप एक गिलास दूध पीजिए। फिर देखिए दोस्तों, आपके शरीर की कमजोरी या बीमारियां कैसे दूर भाग जाएंगी। आपको जोड़ों घुटनों का दर्द नहीं होगा, आपका हर प्रकार का दर्द छूमंतर की तरह गायब हो जाएगा। जो व्यक्ति चल फिर नहीं सकता ना, वो भी दौड़ पड़ेगा। आपके चेहरे पर नई ताकत आपको खुद महसूस होगी। जिस व्यक्ति ने आपको दस दिन पहले देखा होगा और इसको खाने के दस दिन बाद देखेगा, वो आपके चेहरे की लालिमा देखकर खुद आश्चर्यचकित रह जाएगा कि भाई आपने ऐसा क्या खाया, मुझे भी बता दे, मैं भी खाऊंगा। वो ऐसा ही उसके मुंह से आएगा। इतनी चमत्कारी हैं ये तीनों चीजें। आप इनका एक वीक सेवन कीजिए, उसके बाद आप हमें बताइए कि आपको कितना फर्क दिखाई दिया। फिर मैं आपको एक और नुस्खा बताऊंगा जो उसके ऊपर भी चार चांद लगा देगा। आप इस नुस्खे को अपनाइए और अपने शरीर की हर तरह की समस्या का समाधान कर दीजिए। यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।